नमस्कार, इस मिठाई का टेक्सचर देखिए दोस्तों। इस मिठाई को बनाने के लिए आपको ना तो ढेर सारा घी लेना है, सिर्फ एक चम्मच घी में आपकी थाली भरकर मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। ना ही आपको दूध लेना है, ना ही आपको मावा लेना है और ना ही आपको इसके लिए बेसन या आटा लगेगा दोस्तों। बिल्कुल ही कॉमन सी सामग्री से बिल्कुल कम टाइम में और आप ढेर सारी मिठाई बनाकर तैयार कर लेंगे। एक बार बनाने के बाद मिठाई को आप बिना फ्रिज में रखे हुए भी पंद्रह दिन तक खा सकते हो, बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। और बिल्कुल जैसे कलाकंद या डोडाबर्फी होती है ना, उस तरह की सॉफ्ट ये बनकर तैयार होती है दोस्तों। मेरे पास बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप बिना चीनी के बर्फ़ी बनाना बताइए, तो मैंने आपके साथ आज ये गुड़ से बनी हुई बर्फ़ी की रेसिपी शेयर की है। तो चलिए देख लेते हैं और सामग्री का मेजरमेंट मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी। सबसे पहले गैस के ऊपर कढ़ाई रखेंगे दोस्तों, और इस मिठाई को बनाने के लिए आपको ढेर सारा घी लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक छोटे चम्मच में ही ये ढेर सारी मिठाई आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। इसमें डालेंगे हम एक कप गेहूं का दलिया, जो रेडीमेड दलिया आता है आप उससे भी बना सकते हो और जो घर में गेहूं रखकर पिसवाते हैं उससे भी आप बना सकते हो। मैं यहाँ पे रेडीमेड दलिया का इस्तेमाल कर रही हूँ। मेजरिंग कप से भरकर लिया है, ये वजन में डेढ़ सौ ग्राम दलिया है और इससे हमारी एक थाली भरकर यानी कम से कम 800 ग्राम के आसपास मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। बस अब इसको हम लो मीडियम फ्लेम पे सेक कर लेंगे। यहाँ पे आपको कम से कम 10 मिनट का टाइम लगेगा धीमी आंच पर सेकने में। ध्यान रहे आपको कि आप इसे धीमी आंच पर ही सेकना दोस्तों, तभी ये मिठाई ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसको सेकेंगे, लगातार चलाते रहेंगे और धीमी आंच पर सेकते सेकते जब ये बिल्कुल सुनहरी सी हो जाएगी ना, उसके बाद में समझिए ये सीख चुकी है। लेकिन अभी ये सीखी नहीं है। एक बार क्या होता है, जब इसमें इसको हम सेकने के लिए डालते हैं ना तो इसका कलर लाइट हो जाता है और फिर जैसे जैसे ये सीखती है ना, रोस्ट होती है, वैसे वैसे इसका कलर जो है गोल्डन ब्राउन होता चला जाता है। ये देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल अच्छे से सीख गई है, इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, ये आप देख रहे हैं। बस इसी तरह की आपको सेकनी है। इसमें आपको आठ से दस मिनट का टाइम लग जाता है धीमी आंच पर सेकने में। अब बारी है इसमें मीठा ऐड करने की। तो मीठा हमें इस तरह से ऐड करना है, हम इसे गुड़ के साथ बना रहे हैं तो गुड़ में जो बहुत सारी इम्प्योरिटी होती है, इसलिए हम इसको पहले पानी के साथ मेल्ट करके लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मेजरिंग कप से भरकर डेढ़ कप गुड़ ले लिया है और इसी के अंदर हम यहाँ पे ढाई कप पानी डालेंगे। इतना अगर आप दलिया ले रहे हैं ना एक कप भर के, तो ढाई कप पानी आपको इसमें लग जाएगा। बस अब इस गुड़ को इस पानी के अंदर मेल्ट होने तक ही हमें गर्म करना है दोस्तों। यहाँ पे इसमें बॉईल या फिर ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ ये अच्छे से मेल्ट हो जाए इतना ही इसको पकाना होता है। जब आप दलिया को भूनने लगेंगे ना कढ़ाई में डालकर, उसी समय आप ये प्रोसेस करके साइड में दूसरी गैस पे रख लें तो ये भी बिल्कुल अच्छे से साथ साथ तैयार हो जाएगा।
तो यहाँ पे गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट हो चुका है, बस अब इसको इसके अंदर ऐड करेंगे, लेकिन इसको हमें छान कर ऐड करना है, जिससे इसके अंदर जितनी भी इम्प्योरिटीज होंगी ना वो कुछ तले में बैठ जाएंगी और कुछ छलनी के अंदर आ जाएंगी दोस्तों, तो उनको हम हटा देंगे। बस इसको छान कर पूरा मैंने एक साथ ही डाल लिया है। मैंने यहाँ पे एकदम परफेक्ट मेजरमेंट आपके साथ शेयर किया है। अब आपको और पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ में हम इसमें डालेंगे एक मुट्ठी काजू की कतरन और बादाम की कतरन। आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद हो ना वो इसके अंदर आप ऐड कर सकते हो। साथ में थोड़ा सा अभी सर्दियों का मौसम है तो जायफल का पाउडर और इलायची का पाउडर मैं दोनों ऐड कर रही हूँ। आप कोई भी एक कर लें, नहीं तो बिना इसके भी बना सकते हो। इनको अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद में गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा देंगे, यानी फुल मीडियम के बीच में रखेंगे। इसको हम कम से कम पाँच मिनट इसी तरीके से पकाएंगे तेज आंच पे, और इस पे ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन को हल्का सा खुला रखेंगे और इसको पकने देंगे। बीच बीच में आपको ढक्कन उठाकर इसको चलाते रहना है एक दो बार। इसको चलाएंगे थोड़ी थोड़ी देर में ये आपको हल्का सा गाढ़ा गाढ़ा नजर आएगा दोस्तों। इसको लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस ढक्कन हटाएं, बीच बीच में एक आध बार चला दें। जब ये इस तरह का गाढ़ा हो जाए तो गैस का फ्लेम धीमा करके इसको पूरा ढक दें आप। और इसको पकने में भी लगभग दस बारह मिनट का टाइम लग जाता है। जब ये पककर इस तरह की गाढ़ी हो जाएगी ना दोस्तों, अब इसमें अगली सामग्री डालेंगे हम यहाँ पे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से इसका स्वाद, इसकी रंगत बेहद ही बदल जाएगी दोस्तों, बेहद ही टेस्टी बनकर ये तैयार होगी मिठाई। तो यहाँ पे हमने पौना कप इसके अंदर मिल्क पाउडर डाल दिया है, यानी थ्री फोर्थ कप। डालने के बाद में मिला देंगे। आप चाहें तो ज़्यादा मिल्क पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो। मिल्क पाउडर डालने के बाद में इसको बिल्कुल अच्छे से मिलाएंगे, इसमें गुठलियाँ नहीं बचनी चाहिए। और फिर इसको हम ढककर कम से कम पाँच से छः मिनट तक और पकाएंगे। ध्यान रहे यहाँ पे आंच जो है बिल्कुल धीमी रखनी है, गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है और इसको अच्छे से पैक ढक देना है ढक्कन से। जब इसको पकते पकते चार पाँच मिनट हो जाएंगे ना दोस्तों, तो आप इसको एक बार और चला दें। आपको ये मिल्क पाउडर से इसमें हल्के सा जो बाफ का पानी गिर जाता है ना, उससे आपको दूध के जैसा नज़र आएगा। तो बीच में एक आध बार आप चलाकर इसको चेक करते रहिए पकी है या नहीं। आप चाहें तो यहाँ पे हल्का सा खाकर भी चेक कर सकते हो, जिससे इसका दाना आपको पता लग जाएगा अच्छे से पक चुका है। तो ये पक चुका है। इसमें हम कलर के लिए थोड़ा सा येलो फूड कलर ऐड कर रहे हैं। आपको नहीं करना है तो आप इसके ओरिजिनल कलर में भी इसे बना सकते हो, और चाहें तो थोड़ा सा फूड कलर या फिर केसर को पानी में घोलकर भी इसके अंदर आप डाल सकते हो। बस इसको चला देंगे। अब ये बिल्कुल तैयार है। इसको कम से कम बाईस तेईस मिनट का टाइम लगा है दोस्तों बनाने के लिए। अब ये कढ़ाई में बिल्कुल अच्छे से इकट्ठा होने लग जाता है, तो इतना ही आपको इसको पकाना है। उसके बाद में आप किसी प्लेट या थाली में घी के साथ अच्छे से ग्रीस करें और ये पूरा मिश्रण इसके अंदर डालकर आप सेट कर दें।
इसको इक्वल करने के बाद में आप ऊपर से इसको डेकोरेट कर सकते हैं ड्राई फ्रूट के साथ में। मैंने यहाँ पे पिस्ता का पाउडर लिया है दोस्तों, इसी से मैंने इसको डेकोरेट किया है। आप चाहें तो इस पे ऊपर से सिल्वर वर्क भी लगा सकते हो। अब इसको एक घंटा छोड़ देंगे रूम टेम्परेचर पे। एक घंटे के बाद ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाती है रूम टेम्परेचर पे ही। इसको फ्रिज में रखने की ही ज़रूरत नहीं है आपको, और बेहद ही टेस्टी ये बनकर तैयार होगी। इस मिठाई की खास बात ये है दोस्तों, जिस दिन आप बनाएंगे ना तभी तो ये खाने में आपको टेस्टी लगेगी, लेकिन ये रख के जितनी पुरानी होगी ना उतनी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। आप इस मिठाई को इस दीपावली पर ज़रूर बनाकर देखना, जिसको खिलाएंगे ना कोई नहीं बोल पाएगा कि ये आपने ऐसे बनाई है या फिर दलिया के साथ में बनाकर तैयार की है। खाने में बेहद ही टेस्टी लगेगी सभी को। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे पूरे यूट्यूब परिवार को मेरे और मेरे परिवार की ओर से दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।